विधान सभा चुनाव की मत्दान की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है तो वही बीजेपी के फायर ब्रांड नेता विने गटियार अयोध्या के प्रत्याशियों के चुनाव प्रचार करने के लिए मैदान में उतर चुके हैं और उनके द्वारा चुनावी सभा भी की जा रही है इस चुनावी सभा को लेकर भारतिय किसान यूनियन के राष्ट्रिय महा सचिव घंशाम बर्मा ने बड़ा आरोप लगाया है उन्होंने विने कटियार पर तंस कस्ते हुए कहा कि विने कटियार वर्तमान में कुछ नहीं है उनके आगे अब सिर्फ पूर्व ही लगा है बीजेपी ने कटियार को ना तो पद दिया और ना ही स्टार प्रचारक बनाया बीजेपी उनसे प्रचार करने के लिए कह भी नहीं रही है वो खाली है तो लोग लोकल स्टर पर काम कर रहे हैं उन्होंने कहा कि कटियार मज़़ूरी लेकर चुनाव है लोकल स्टर पर प्र पार्तिय किसान यूनियन के राष्ट्रिय सचिव घनशाम वर्मा ने कहा कि किसानों पर 13 महीने के हुए जुन का चुनाव में बदला लेगी इस पार किसान बीजेपी को वोट नहीं देगा देखें बिने कटियार जी बिने कटियार जी क्या है बरतमान में उनके आगे सब लगा है तो पूर्व ही लगा है बरतमान में कुछ है नहीं और अगर भारते जन्ता पार्टी उनको कुछ समझती ही होती तो एक तो बरतमान कोई पत देती दूसरा ना कुछ देती तो इस्टार प्रचारक बना देती इस्टार प्रचारक भी नहीं बनाई और ना भारते जन्ता पार्टी उनसे कह रही है कि आप प्रचार करो तो कर रहे कामों मजदोरी पर वो पूर्व है उनका भाते जन्ता पार्टी में कोई मतलब नहीं है और घूम रहे हैं उसका कोई असर नहीं होगा जन्ता के प्रति चुकि जिस समाज से वो आते हैं कहते हैं कुर्मी विरादरी से आते हैं कुर्मी विरादरी 90% अपर्टेक्श रूप से खेती करती है और 10% अपर्टेक्श रूप से खेती करते हैं यहीं 100% वो खेती से उसका संबन्द रहता तेरा महिने के आढ़्ोलन में उनको ये पता नही चला किया कितने किसान मर गए क्या सही है क्या गलत है वह ये पत्रही प्रधान मंतरी को लिखते कि भाई इस पर विचार हो जाए तो भी उनके भासत पर हम विचार कर लेते Lily आज वो पांच साल बाद पता नहीं कहां आए है और फिर पांच दिन बाद फिर वो नाला में ही जाएंगे उनका जगा नाला ही है और उनके कोई जगा होगा नहीं भारते जंदा पार्टी में तो फिरहालों का कोई असल नहीं है वो पूर्व हो चुके है पूर्व ही रहेंगे जाए जवान जाए किसान जाए किसान जाए जवान